अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और घंटी तो दबाना बिल्कुल भी मत भूलना।
हे नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। आज फिर से लेके आ गया हूं आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो। अगर आपको भी लगे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं गूगल के कुछ कमाल के एक्सटेंशंस के बारे में, जो कि शायद आपको नहीं पता है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं गूगल के उन कमाल के एक्सटेंशंस के बारे में जिन्हें आप यूज कर सकते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में, अपनी लाइफ को और भी ज्यादा अच्छा और आसान बनाने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं इस वीडियो के अंदर क्या कुछ खास है। उससे पहले वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऑल वाले बटन के ऊपर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको मिल सके लेटेस्ट वीडियोस की इंफॉर्मेशन आपके मोबाइल या स्मार्टफोन के ऊपर सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं Mr. Kashyap. तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहले आपको करना क्या है गूगल क्रोम के अंदर एक्सटेंशंस को इंस्टॉल करने के लिए। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद वहां पे सिंपल टाइप करना है गूगल Chrome Extensions. वहां पे आपको पहला ही लिंक मिल जाता है कुछ इस तरीके से। जब आप क्लिक करेंगे उसके ऊपर तो आपके सामने इस तरीके का कुछ इंटरफेस यहाँ पे देख पा रहे हैं आप। यहाँ पे आपको कई सारी चीजें मिल जाती है, थीम्स मिल जाती हैं, ऐप्स मिल जाती है। साथ के साथ आपको अगर गेम का शौक है तो गेम्स भी आपको यहाँ पे मिल सकती हैं। लेकिन हम इस वीडियो में बात करने वाले एक्सटेंशंस के बारे में, तो सिंपली एक्सटेंशंस के बारे में मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहले देखिए वो एक्सटेंशन जिन एक्सटेंशंस के बारे में मैं आप बात करने वाला हूँ वो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिए हैं अपने कंप्यूटर के अंदर, अपने डिवाइस के अंदर। तो मैं सिंपली आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आप उसको सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद आप उसको किस तरीके से यूज में लेके आ सकते हैं। सबसे पहले जो एक्सटेंशन है वो काफी अच्छा है, मेरा तो फेवरेट है। और अगर आपको भी लगे कि इस एक्सटेंशन को यूज करने के बाद YouTube का जो वीडियो वॉचिंग का जो एक्सपीरियंस है वो बिल्कुल ही चेंज हो गया, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सबसे पहला extension magic action for YouTube है। जो पहला एक्सटेंशन है मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया, सिंपली ओपन कर दिया, सबसे पहला ही लिंक आपको यहाँ पे मिल जाता है। देखिए यहाँ पे मैंने अभी इसको एक्सटेंशन को अपने गूगल क्रोम एक्सटेंशन बार के अंदर मैंने ऐड किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे ऐड टू क्रोम का ऑप्शन देखिए कुछ इस तरीके का ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर मैंने ये ऐड नहीं किया होता तो यहाँ पे मुझे ऐड टू क्रोम का एक्शन मिल जाता है यहाँ पे करने के लिए, लेकिन अभी नहीं आ रहा है। That means ये मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है। तो चलिए चलते हैं यूट्यूब के ऊपर और देखते हैं कि ये एक्सटेंशन किस तरीके से काम करता है। दोस्तों हम आ गए हैं यूट्यूब के ऊपर और मैं आपको बता देता हूं कि एक्सटेंशन किस तरीके से काम करेगा। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इस तरीके का कुछ एक्सटेंशन आपके सर्च बार के अंदर आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आप देख रहे हैं, जैसे ही आप इसके ऊपर कर्सर लेके जाते हैं उसके नीचे आ जाता है पॉपअप में मैजिक एक्शन फॉर YouTube. जी हाँ दोस्तों, यही एक्सटेंशन है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। एक्सटेंशन मेरे क्रोम के अंदर ऑलरेडी इंस्टॉल है और देख लेते हैं किस तरीके से एक्सटेंशन ये काम करता है।
देखिए यहाँ पे अगर आप नीचे देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे कुछ एक सेटिंग्स यहाँ पे मिल जाती हैं आपको, तरह तरह की चीज़ें इसके अंदर करने के लिए। मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप इसको यूज़ करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर के कुछ, देखिए यहाँ पे आपको कुछ एक सेटिंग मिल जाती है। अगर आप एक्स्ट्रा सेटिंग इसके अंदर करना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। कुछ सिनेमा जैसा इफेक्ट अगर आप लेके आना चाहते हैं अपनी वीडियोस के अंदर तो यहाँ से आप उसको देख सकते हैं। साथ के साथ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप इसको एक्सपेंड करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से एक्सपेंड भी कर सकते हैं। साथ के साथ अगर आप चाहते हैं कि वीडियो रिपीट मोड पे चले तो आप इसको रिपीट मोड पे लगा सकते हैं। अगर आप कोई भी वीडियो देख रहे हैं, कोई भी लेटेस्ट सॉन्ग देख रहे हैं, अगर आप उसे रिपीट में देखना चाहते हो तो सिंपली आप इसको रिपीट ऑप्शन पे क्लिक करके वो सॉन्ग आपका रिपीट हो जाएगा। इसके अलावा कुछ फिल्टर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। कलर फिल्टर्स अगर आप लगाना चाहें तो कलर फिल्टर्स को आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। देखिए किस तरीके से मैं आपको बता देता हूँ करके कलर फिल्टर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। साथ के साथ आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके के इफेक्ट देखने को मिलेंगे कि आपकी वीडियो रोटेट करना चाहें आप तो रोटेट भी कर सकते हैं। कुछ इस तरीके का इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। साथ के साथ एक्सेसिबिलिटी देती है ये ऐप स्क्रीनशॉट कैप्चर करने के लिए। अगर आप इस कैमरे के निशान पे अगर क्लिक करते हैं तो स्क्रीन आपकी कैप्चर हो जाएगी कुछ इस तरीके से। देखिए कैप्चर होकर के स्क्रीन आपके यहाँ पे सेव हो जाएगी। दोस्तों सबसे अच्छा इफेक्ट जो इसको मुझे लगा है, मैं सिंपली देखिए यहाँ पे जा रहा हूँ, मैं सबसे लास्ट में कुछ इस जगह पे जो खाली पोर्शन होता है इस पोर्शन पे जाकर के मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद देखिए मेरी स्क्रीन कुछ इस तरीके की हो गई है। अब यहाँ पे मैं इस वीडियो को प्ले कर देता हूँ और जैसे ही वीडियो प्ले होगी कुछ इस तरीके के इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे अपनी स्क्रीन के ऊपर। काफ़ी अगर लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप वीडियो को देखते हैं तो कुछ अच्छा एक्सपीरियंस आपको यहाँ से देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे कुछ एक सेटिंग्स के ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। सेटिंग का टैब आपको यहाँ पे मिल जाता है। अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके के कलर्स आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। कलर जो भी आप रखना चाहें वो आप कलर रख सकते हैं। यहाँ से कुछ और भी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं, जैसे आप यहाँ से स्टैटिक चूज़ कर सकते हैं, कलर यहाँ से टिंट भी आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ और भी अमेजिंग कलर्स आपको मिल जाते हैं। तो दोस्तों आप एक्सप्लोर कीजिएगा और बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि आपको ये एक्सटेंशन किस तरीके का लगा, क्या ये यूजफुल है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने दूसरे एक्सटेंशन की तरफ और देखते हैं क्या कुछ खास है इस एक्सटेंशन के अंदर। दोस्तों ये एक्सटेंशन आपके लिए खास होने वाला है अगर आप एक मल्टीटास्कर हैं, मल्टीटास्किंग करते हैं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के ऊपर। यहाँ पे क्या होता है, अभी तक का जो प्रोसीजर है वो क्या है कि अभी यहाँ पे हम टैब ओपन कर लेते हैं। जैसे हमें फेसबुक ओपन करना है तो फेसबुक का टैब, यूट्यूब ओपन करना है तो यूट्यूब का टैब, इसी तरीके के कई और टैब हम अपने सिस्टम अपने क्रोम के ऊपर यूज़ करते हैं अभी तक के लिए, और जो कि बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो इस एक्सटेंशन को यूज़ करके आप उस कंज्यूमिंग टाइम को थोड़ा बचा सकते हैं, थोड़ा सेव कर सकते हैं और वो टाइम आप लगा सकते हैं एक कप कॉफ़ी पीने के लिए। तो देखिए अगर आप जाते हैं गूगल क्रोम के ऊपर, गूगल क्रोम के बार के ऊपर, तो यहाँ पे आपको दिख जाता है Black manu for Google, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और जैसे मैं इस जैसे मैं इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करूंगा मेरे सामने तरह तरह की लिस्ट यहाँ पे खुल जाएंगी। देखिए अगर मुझे यहाँ पे गूगल सर्च करना है तो सिंपली मैं गूगल सर्च पे जाकर के क्लिक कर दूंगा। मैं यहाँ पे कुछ भी सर्च कर देता हूँ, जैसे कि कोई भी चीज़ मैं यहाँ पे फेसबुक सर्च कर लेता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे फेसबुक सर्च कर लिया तो मेरे सामने फेसबुक इसी वाले टैब के अंदर, इसी विंडो के अंदर, इतने के अंदर ही खुलेगी। यहाँ पे दूसरा टैब मिल जाता है गूगल प्लस का। गूगल प्लस में अगर आप जाना चाहते हो गूगल प्लस यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ट्रांसलेट करना चाहते हैं ट्रांसलेशन आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। गूगल मैप देखना चाहते हो तो गूगल मैप पे जाकर के आप सिंपली क्लिक करेंगे, गूगल मैप यहाँ पे कर सकते हैं आप अपने, यानी कि इस एक्सटेंशन को यूज़ करने के बाद आपको मल्टीटास्किंग करने में बहुत ही आसानी होने वाली है। आप उसको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे, अच्छे से एक्सप्लोर कर पाएंगे, आपको अलग अलग टैब खोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप YouTube देखना चाहते हैं तो सिंपली आप YouTube पे जाइए, YouTube के ऊपर आप जाकर के इस तरीके का कुछ विंडो आपको हो जाएगा। और अगर आप कोई वीडियो देखना चाहते हो तो सिंपली वीडियो भी इसी टैब के अंदर। दोस्तों बढ़ते हैं अपने आखिरी एक्सटेंशन की तरफ जो कि है VidIQ, जो कि काफी अच्छा होने वाला है आपके लिए अगर आप एक यूट्यूबर हैं। दोस्तों आपको अगर यूट्यूब के ऊपर आपका कोई चैनल है या यूट्यूब के ऊपर आप कोई क्रिएटर हैं तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती होंगी, काफी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती होंगी। उन चीजों को एनालाइज करने के लिए जो आपकी डे टू डे लाइफ के अंदर है कि डेली बेसिस पे आपके कितने व्यू आए हैं, लास्ट 60 मिनट में आपके कितने व्यू आए हैं, आपके कितने व्यू आए हैं 48 घंटे में, 7 दिन के अंदर आपका वॉच टाइम कितना है, कितने सब्सक्राइबर आपके गेन हुए हैं, ये सारी डिटेल देता है VidIQ। इस VidIQ के ऊपर मैं एक डिटेल के अंदर वीडियो प्लान कर रहा हूं, तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वो VidIQ के ऊपर डिटेल वीडियो मिल सके। यहाँ पे एक्सटेंशन मेरे यहाँ पे ऐड हो चुका है, मैं ऑलरेडी ऐड कर चुका हूँ VidIQ को। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं VidIQ version for YouTube. इस एक्सटेंशन को इन सभी एक्सटेंशन के लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप चाहें तो वहां से जाकर के कर सकते हैं। उनके नाम मेंशन कर दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर ताकि आपको सर्च करने में आसानी हो जाए। और यहाँ पे बात करें VidIQ किस तरीके से काम करता है, तो इस एक्सटेंशन की जो कमाल की बात है वो बताता है हमें सारी डिटेल कि लास्ट 48 आवर्स के अंदर कितने व्यूज गेन किए हैं आपने, 60 मिनट के अंदर यानी कि पिछले एक घंटे में कितने व्यू आए हैं, इन सब की डिटेल आपको देती है। देखिए मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से काम करता है। अभी अगर बात करें कि लास्ट 60 मिनट के अंदर मेरे जो यूट्यूब चैनल के ऊपर व्यू आए हैं वो है 0। 48 घंटों के अंदर, लास्ट 48 घंटों के अंदर मेरे चैनल के ऊपर कितने व्यू आए हैं वो है 5 व्यूज। और अगर बात करें 7 दिनों के अंदर तो 19 व्यू मेरे चैनल के ऊपर आए हैं पिछले 7 दिनों के अंदर। और अगर आप वॉच टाइम की बात करें तो वॉच टाइम आया है 21 मिनट का। जी हाँ दोस्तों, इसको आसानी से आप यूज कर सकते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं सब्सक्राइबर कितने गेन हुए हैं पिछले 7 दिनों के अंदर, 3 सब्सक्राइबर गेन हुए हैं। ईजी टू अंडरस्टैंड भी है और इस एक्सटेंशन को आप यूज कर सकते हैं अगर आप एक यूट्यूबर हैं। जब आप इस एक्सटेंशन को यूज करेंगे तो आपको काफी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आपके कितने व्यू आ रहे हैं, आपके चैनल को ग्रो करने के लिए आपको और क्या एक्स्ट्रा एफर्ट करने चाहिए।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव भी लगा तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों अगर बात करें सब्सक्राइबर की, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you so much, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियोस हम अपने चैनल के ऊपर डेली बेसिस पे अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।